फ्रेंड्स, आप सभी का welcome है मेरे यूट्यूब चैनल सबके सब पर। आज के इस photoshop के tutorial में हम लोग सीखेंगे किसी भी इमेज का जब आप सिलेक्शन बनाते हैं और सिलेक्शन बनाने के बाद उसे पाथ में कन्वर्ट करना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं उसे वेक्टर मास्क में कन्वर्ट करना, तो आप कैसे करेंगे। वेक्टर मास्क क्यों यूज़ करते हैं ये आप लोगों को हमने पहले भी बताया था कई बार। वेक्टर मास्क आप इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि आप चाहते हैं कि जो भी वर्क मैं photoshop में करूं वो नॉन डिस्ट्रक्टिव बने। तो बाय the way इसका सिलेक्शन मैं करता हूं क्विक सिलेक्शन टूल से और उसके बाद देखिए कि आसानी से इसे हम लोग वेक्टर मास्क में कैसे कन्वर्ट करते हैं और साथ ही साथ हमें पाथ भी मिल जाएगा। ये कंप्लीट सिलेक्शन होने के बाद आप यहाँ लेयर पैनल में पाथ सेलेक्ट करेंगे। पाथ के नीचे आप देखेंगे यहाँ पर पाथ क्रिएट करने का ऑप्शन है। अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये सिलेक्शन को पाथ में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो पाथ अभी क्रिएट हुआ है इसमें बहुत ज़्यादा एंकर पॉइंट्स होंगे और अनवांटेड तरीके से एंकर पॉइंट होंगे। आप देख सकते हैं। इसके आई बॉल को मैं बंद करके दिखाता हूँ, ये देखिए। आप चाहते हैं कि इसमें एंकर पॉइंट्स भी परफेक्ट हो और सिलेक्शन भी अच्छा हो, उसके लिए आपको एक ट्रिक अपनाना पड़ेगा। वो ट्रिक ये है, अभी बताता हूँ। आप यहाँ पाथ में जाइए, सबसे पहले मैं कंट्रोल जेड करता हूँ और यहाँ पर आप ऑल्ट प्रेस करके अगर इस पाथ पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कि आप कितने डिस्टेंस पर यानी क्या टॉलरेंस रखना चाहते हैं एक एंकर पॉइंट से दूसरे एंकर पॉइंट के बीच में। जैसे यहाँ पर वन है, अगर मैं यहाँ कर देता हूँ कि मुझे फाइव पिक्सल्स का टॉलरेंस चाहिए तो मैं यहाँ पर फाइव फिल करूँगा और उसके बाद यहाँ से ओके कर लेंगे। अब आप देखेंगे ये जो पाथ क्रिएट हुआ है अभी इसके बीच में डिस्टेंस दूरी दूरी पर मिलेगी। आप देख सकते हैं, इसके आई बॉल को बंद करके दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर बहुत ही कम एंकर पॉइंट्स बने हैं और सिलेक्शन भी हमारा परफेक्ट हुआ है। अब अगर इस सिलेक्शन में कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं तो आपको मालूम है कि आप डायरेक्ट सिलेक्शन टूल का यूज़ करके इसके हैंडल को एडजस्ट कर सकते हैं, इसके पाथ को एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसे वेक्टर मास्क में कन्वर्ट करने के लिए सिर्फ आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इस लेयर मास्क के ऊपर कंट्रोल और शिफ्ट प्रेस करने के बाद, अगर आप कंट्रोल शिफ्ट प्रेस करने के बाद इस पर क्लिक करेंगे तो ये वेक्टर मास्क में कन्वर्ट हो जाएगा। आप देखिए, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। अब इसमें जहाँ जहाँ पर सिलेक्शन अच्छे से नहीं हुआ है आप इस वेक्टर मास्क वाले थंबनेल को एक्टिव कीजिए और डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पर रहते हुए आप इस पाथ पर क्लिक करके सभी हैंडल को एडजस्ट कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। आप देखिए ऐसे नीचे करना है तो आप इस पर फिर से क्लिक करेंगे और इस बार इस हैंडल को एडजस्ट कर सकते हैं। ऑल्ट प्रेस करके भी आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं इस तरह से। तो इस तरह से आप किसी भी सिलेक्शन को वेक्टर मास्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको पाथ में एडजस्ट कर सकते हैं।
अगर आप चाहते हैं photoshop को डिटेल्स में सीखना तो आप मेरा प्रीमियम क्लास ज़रूर ज्वाइन कीजिए। अभी हमने प्रीमियम क्लास जो ऑनलाइन पर चल रहा है इसकी फ़ी में पचास परसेंट डिस्काउंट कर दिया है। अभी लॉकडाउन का फ़ायदा उठाइए और photoshop में जिस तरह का भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन ऑनलाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स ज्वाइन करके जल्दी से जल्दी photoshop सीखिए। अगर आप मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जब चाहें कॉल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.